हेलो गाईज मैं हूँ मंदार और आप देख रहे हैं एक ट्रेडर्स इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ लेटेश्ट वोटिंग ट्रेंज अगर देखा जाए तो ये जो वोटिंग ट्रेंज से ये आज के दिन ही चलेंगे यानि अभी मैं आपको पहले वोटिंग ट्रेंज बताने जा रहा हूँ शाम को दूसरे वोटिंग ट्रेंज बताऊंगा और रात में साड़े दस बजने के बात मैं आपको फाइनल वोटिंग ट्रेंज बताऊंगा जी हाँ और इसी voting trends के अधार पर यानि इसी 23 घंटे के अधार पर वहाँ पर इन 4 लोगों में से कोई एक बेगर हो जाएगा अगर देखा जाए तो वहाँ पर 5 लोग नॉमिनेट होए थे लेकिन पारस को उन में से निकाल दिया है कही न कही ये चार लोग जो थोड़े से आराम से थे कि चलो भई पारस को पिछली बार बहुत कम votes मिले तो ये ही इस बार बाहर जाएगा या इसको ही सबसे कम votes आएंगे और जिस प्रकार से उन्हेंने ने संचलन किया इस वज़े से इनको ही sure shot वहाँ पर कम votes मिलने वाले लेकिन बिग बॉस नहीं यहाँ पर बड़ा खेल खेल दिया और पारस को ही voting से बाहर कर दिया अब बचे है ये चार लोग और ये चार लोग मेंसे कौन होगा घर से बेगर तो चलिए बात करते है latest voting trends की number one पर कौन होगा number one पर है वो बंदा जिसने अपनी खुद की एक image बना ली है आसीम रियास जी हाँ आसीम रियास को बाहर बहुत ज़्यादा सपोर्ट है अगर किसी को घर में सबसे ज़्यादा सपोर्ट है तो वो ते सिद्धा शुकला जिनका already एक fan base था लेकिन घर में जाने के बाद इनके और भी fans बढ़ गए है लेकिन जो आसीम रियास थे आसीम रियास इतने जाला लोगों को पता नहीं थे लेकिन घर में जाने के बाद खुद की एक अलग personality उन्होंने बना ली है और इनका एक अच्छा कासा fan base बन गया है और लगबग इनको जितने votes अभी आए है voting line शुरू होने के बाद तो ऐसा लगता है कि ये अब safe हो चुके और ये अपनी number one की position भी नहीं छोडने वाले तो number one पे है आसीम रियाज बात की जाए अगर number two की तो वो है रश्मी देसाएक के जी हाँ रश्मी देसाएक ही है number two पे रश्मी देसाएक ही बात की जाए तो रश्मी देसाएके जो fans थे वो असीमरिया से काफी ज्यादा थे शोव से पहले लेकिन घर में जाने की बाद कहीं न कहीं इनके जगडों के कारण या कुछ और वहापर अलग-अलग नजरिया होता है हर एक ओडियंस का हर एक वहापर जो भी व्यक्ति हम देखते हैं शोव हमारा तो वहापर बिग बॉस भी हमें क्या दिखाते हैं तो इस पर भी बहुत सारा निर्भर करता है तो फिलहाल रश्मी देशाई है नमबर दो पे नमबर तीन पे कौन होगा नमबर तीन पे है हिमानची खुराना हिमानची खुराना के फैन बेस की अगर बात की जाए तो हिमानची खुराना को भी अच्छा खासा सपोर्ट मिलता है पंजाब से इंडिया से और इनका भी बहुत बड़ा फैन बेस है लेकिन फिलहाल ये है नमबर तीन पे और इन पर है खत्रे की घंटी नमबर चार पे कौन होगा है नमबर चार यानि आखरी स्थान पर है शेफाली जरीवाला पिछले कुछ वोटिंग ट्रेंज देके तो शेफाली जरीवाला हर बार उपर रहती है काटा लगा गल को अच्छे खासे वोट्स आते लेकिन इस बार शायद खेमा बदलने के कारण या किसी और वज़ज़ से इनको ज़्यादा वोट्स नहीं आये है वोटिंग लाइन उपन होने के बाद और ये है अभी फिलहाल आखरी स्थान पर लेकिन मैं आपको बतना चा सकती है या उपर जा सकती है इनमें पोजिशन चेंज हो सकते है तो फिलहाल मैं आपको बतना चाहूंगा यह वोटिंग ट्रेश अभी और एक वोटिंग ट्रेंग हमारे हाथ आएंगे जो शाम के वक्त होगा तो क्या कुछ होगा आपको क्या लगता है किसे जाना चाहिए गर यह दोनों भी लड़किया सबसे नीचे रहे तो बिग बॉस ने किसे निकालना चाहिए हमारे comment section में जरूर लिख देना और आपको क्या रखता है इन सारी चीज़ों पर हमारे comment section में जरूर लिख देना तो जल से जल सब्सक्राइब करें Act Riders को क्योंकि आने वाले voting test में आपको बताने जा रहा हूँ तो सब्सक्राइब करें Act Riders को और देखते रहिए Act Riders धन्यवाद